आज मैं आपके साथ daily use ke liye पांच Tarah की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसमें एक से बढ़कर एक सब्जियाँ बनी हैं और खाने में सब बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और बनाने में सब सब्जियाँ बहुत आसान है। हेलो फ्रेंड्स, मैं वर्षा येवले मेरे चैनल पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो चले फिर आज की मज़ेदार रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बनाने वाले हैं मसूर की खड़ी दाल। ये कुकर में बनाकर तैयार करेंगे और बनाने का तरीका बहुत सिंपल दिखा है। चलिए फिर शुरू करते हैं। यहाँ पे ना मैंने आधी कटोरी Khadi masur daal ली है। अब मसूर को ना अच्छे से दो चार पानी से धो लेंगे, अच्छे से रगड़ के धोना है। मसूर के ऊपर अगर कोई कलर वलर लगा हो ना, सब निकल जाता है। पॉलिश की हुई मार्केट की दाल रहती है। तो यहाँ पे मैंने मसूर धो लिए हैं। तो आप क्या करेंगे, हम गैस के ऊपर कुकर रखेंगे और कुकर में ये दाल बनाने वाले हैं। तो कुकर में सबसे पहले डाल देते हैं ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ऑयल यहाँ पे गर्म हो चुका है। तो ऑयल में सबसे पहले डालेंगे एक तेज पत्र, साथ में दालचीनी के छोटे छोटे दो पीसेस, एक हरी विला, दो हरी इलायची, एक ब्लैक वाली इलायची मतलब बड़ी वाली इलायची, और साथ ही में एक चम्मच जीरा। खड़े मसाले फूलने के बाद दो मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको छोटे छोटे पीसेस में कट किया है, प्याज डालेंगे और दो हरी मिर्च कट करके डालेंगे। प्याज को अच्छे से अब दो तीन मिनट भूनेंगे। प्याज हल्का भूनने के बाद इसमें अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। यहाँ पे पाँच छः लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने उकली में दरदरा सा पीस कर लिया था। प्याज के साथ अदरक लहसुन की पेस्ट भी दो मिनट फ्राई करेंगे। यहाँ पे प्याज अदरक लहसुन की पेस्ट फ्राई हो गई है तो दो टोमेटो इसमें ऐड करेंगे। टोमेटो को भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। यहाँ पे टोमेटो को भी अच्छे से दो तीन मिनट भून लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से दो तीन मिनट टोमेटो को भून लिया है। आप देख सकते हो किस तरह से हमारे प्याज टोमेटो भून चुके हैं। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, पाउडर मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, साथ ही में इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच धना पाउडर। यहाँ पे ना लाल मिर्ची पाउडर आप तीखा कितना खाते हो उसके हिसाब से इस्तेमाल कर लीजिएगा। आधा चम्मच चाट मसाला। अब ये सब मसाले हम एक बार चला लेते हैं। बस तीस सेकंड हम इसको पका लेंगे पेस्ट के साथ। बस हल्के हमने यहाँ पे मसाले मिक्स कर लिए हैं। अब जो हमने मसूर धो के रखा था ना, वो वाला मसूर इसमें ऐड कर लेंगे।
और साथ ही में ना अब मसूर को भी हम सब मसालों के साथ एक बार चला लेते हैं। फिर इसमें क्या करेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। सब मसाले तो डाल दिए लेकिन नमक डाला नहीं था। नमक नहीं डालेंगे तो टेस्ट ही नहीं आएगी सब्जी में। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है। अब नमक डालने के बाद ना इसमें हम डालेंगे पानी। आपको ना दाल कितनी बनानी है उसके हिसाब से आप यहाँ पानी ऐड कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पे चार लोगों के हिसाब से दाल बना रही हूँ तो उसके हिसाब से दाल ली है और पानी भी उसी के हिसाब से इसमें डाल लेंगे। तो यहाँ पे हमने एक कटोरी दाल के लिए करीबन पाँच कटोरी पानी डाल दिया है। तो पानी डालने के बाद आप कुकर का ढक्कन लगा के कुकर की चार सीटियाँ निकालेंगे। तो यहाँ पे मैंने कुकर की चार सीटियाँ निकाल ली थी। फिर गैस को पाँच मिनट बंद करके रखा था। फिर मैंने कुकर की भाप जाने दी और फिर मैंने कुकर का ढक्कन खोला। कुकर का ढक्कन खोलने के बाद आप देख सकते हो किस तरह से यहाँ पे हमारे मसूर दाल बन चुकी है। अच्छे से यहाँ पे हमारे मसूर पक चुके हैं। तो आप क्या करना है, हमें गैस शुरू करना है और गैस शुरू करके एक बार अच्छे से हमें मसूर चला लेने हैं, मतलब मिक्स कर लेने हैं। और जो तेज पत्ता था ना वो मैंने निकाल दिया है। तो आप देखिए प्याज टमाटर पूरी तरह से गल चुके हैं। अब हल्के हाथ से हमें मसूर को मिक्स कर लेना है। देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे मसूर दाल तैयार हो चुकी है। अब इसमें ना हमें पानी ऐड करना है। आपको दा आपको दाल कैसी बनानी है, गाढ़ी पतली और कितनी, उसके हिसाब से आप यहाँ पानी ऐड कर सकते हो। यहाँ पे ना मैं बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं, बहुत ज़्यादा पतली नहीं, इस मीडियम दाल बना रही हूँ। तो यहाँ पे पानी ऐड करने के बाद एक बार दाल मिक्स कर ली। फिर हमने ना गैस कम करके दो तीन मिनट दाल उबलने के लिए रख दी थी। दो मिनट के बाद आपकी दाल इस तरह से दिखना शुरू हो जाएगी। जो ऑयल डाला है ना अपने आप रिलीज़ होना शुरू हो जाएगा कम गैस के ऊपर। तो यहाँ पे ना अभी तो खाने के लिए दाल तैयार हो चुकी है, लेकिन अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, एक अच्छे से घी का तड़का लगाएंगे। तड़के में भी कुछ ज़्यादा नहीं डालना है, बस हरी मिर्च का हमें तड़का लगाना है। तो यहाँ पे ना हमने क्या किया, दो चम्मच घी गरम करके ले लिया है। फिर घी में ना मैंने दो हरी मिर्च लंबे स्लाइस में कट करके रखी थी वो डाली है और हल्की घी में हरी मिर्च तड़कने के बाद घी का तड़का दाल में डाल दिया है। और एक बार हम तड़का अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आपको दाल में ना गरम मसाला भी डालना है तो इस स्टेज के ऊपर आधा चम्मच आप इसमें गरम मसाला ऐड कर सकते हो। तो मुझे गरम मसाला डालना नहीं था तो इसलिए मैंने यहाँ पे गरम मसाला नहीं डाला है। सिंपल थोड़े से मसालों में मैंने ये दाल तैयार की है, लेकिन खाने में बहुत ज़बरदस्त और टेस्टी बनी थी। ऊपर से मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ती ऐड किया है और आप देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पे हमारी खड़ी मसूर की दाल तैयार हो चुकी है। ये दाल ना आप हमारे वाइट जो चावल रहते ना, वाइट चावल के साथ गर्मा गर्म खा लीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। वैसे तो आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हो, लेकिन चावल के साथ तो इसका कोई जवाब ही नहीं। और लंच डिनर जब चाहो तब आप ये दाल बना सकते हो। आप चलते हम हमारी दूसरी रेसिपी की तरफ। दूसरी रेसिपी है हमारी चना Dal Lauki. तो यहाँ पे चना Dal Lauki बनाने के लिए मैंने आधा किलो लौकी ली है और साथ ही में एक कटोरी चना दाल भिगा कर ली है। चना दाल को मैंने पूरे रात भर भिगा कर लिया है। आप देख सकते हो कितनी बढ़िया तरीके से ये फूल चुकी है, अच्छे से भीग चुकी है। तो चले सब्जी बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। गैस के ऊपर गैस के ऊपर कुकर चढ़ा दिया है, कुकर में ऑयल डाल देंगे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच ऑयल कुकर में डाल दिया है। ऑयल को अच्छे से गर्म करके ले लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा और चुटकी भर हींग। हींग डालने के बाद दो हरी मिर्च डालेंगे कट की हुई और साथ ही में मीडियम साइज़ के दो प्याज जिसको लंबे लंबे स्लाइस में कट किया है। प्याज को हल्का दो मिनट भून लेंगे। यहाँ पे मैंने दो मिनट अच्छे से प्याज को भून लिया है। प्याज भूनने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे हमारी चना दाल। चना दाल को एक बार चला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने चना दाल को अच्छे से आधा एक मिनट चला लिया है। अभी इसमें हम डाल देंगे हमारे मसाले। सबसे पहले इसमें हम डाल देते हैं एक चम्मच धना पाउडर, साथ ही में इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैंने देगी वाली लाल मिर्च पाउडर इस्तेमाल की है। साथ ही में चुटकी भर हल्दी पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला। अब ये मसाले आधा मिनट दाल के साथ फ्राई कर लेंगे, मतलब चला लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक बार मसाले मिक्स कर लिए हैं दाल के साथ। तो अब इसमें हम डालेंगे लौकी। तो यहाँ पे मैंने सब लौकी डाल दी है। लौकी को भी आप सब मसालों के साथ एक बार मिक्स कर लेते हैं। तो इसमें हमने नमक अभी तक डाला नहीं है, अब इसमें हम नमक डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद फिर से एक दो मिनट अच्छे से हम सब चीज़ें चला लेंगे, तो एक साथ सब मसाले हो जाएंगे। लौकी और दाल के साथ सब मसाले मिक्स हो जाएंगे।
तो यहाँ पे मैंने एक बार सब चीज़ें चला दी है। तो अब इसमें हम डालेंगे पानी। आपको सब्जी कैसी बनानी है, गाढ़ी पतली, उसके हिसाब से पानी ऐड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने बस एक गिलास पानी डाला है। तो आप क्या करेंगे, कुकर एक बार फिर से पानी डालने के बाद लौकी वगैरह चला लेते हैं और कुकर का ढक्कन लगाएंगे और गैस को पूरी तरह से कम करना है और कम गैस के ऊपर बस हमें इसकी दो सीटियाँ निकालनी है। तो यहाँ मैंने कुकर का ढक्कन लगा दिया है। तो अब इसके हम दो सीटियाँ निकाल लेंगे। यहाँ पे हमारे कुकर की दो सीटियाँ हो चुकी है। तो मैंने कुकर का ढक्कन खोल दिया। देखिए दो सीटी के बाद अच्छी तरह से हमारे यहाँ पे लौकी और दाल पक चुकी है। मैं आपको दिखा देती हूँ। चना दाल को आप रात भर भिगाओगे ना तो चना दाल को पकने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है। लौकी के साथ बहुत ही मस्त तरीके से यहाँ पे ये चना दाल पक चुकी है। तो देखिए मैं आपको दिखाती भी कितनी बढ़िया तरीके से गल चुकी है। और ऐसी चना Dal Lauki खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो एक बार अच्छे से हम ये चना दाल और लौकी को ना चला लेते हैं। तो हल्का इसमें गाढ़ापन आ जाएगा। एक बार हल्का चलाना है, बहुत नहीं करना मिक्स, हल्के हाथ से इसको हम चला लेंगे, हल्के हाथ से। देखें तो यहाँ पे मैंने एक बार चना दाल और लौकी को चला लिया है। अब ना गैस को हम शुरू करेंगे और गैस शुरू करके गैस को पूरी तरह से कम करना है और कम गैस के ऊपर दो मिनट हमें लौकी को रख देना है। तो अब इसमें ना हम क्या करेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और गरम मसाला मिक्स करके लेंगे और यहाँ पे दो मिनट हम लौकी गैस के ऊपर छोड़ देंगे। तो ऊपर से मैंने दो हरी मिर्च भी कट लगा के डाल दी है। अगर आपके पास धनिया पत्ती हो तो इस स्टेज के ऊपर धनिया पत्ती भी डाल दीजिएगा। तो दो मिनट के बाद फिर से मैंने गैस को बंद कर दिया और फिर दो मिनट मैंने लौकी गैस बंद करके रख दी थी। तो इस तरह से फाइनली हमारी लौकी की सब्ज़ी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे ये गर्मा गर्म हमारी लौकी की सब्ज़ी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। देखिए तो यहाँ पे गर्मा गर्म लौकी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। तो अब हम चलेंगे हमारी दूसरी सब्जी की तरफ। अब हम बनाने वाले हैं Turai ki sabji. तो Turai ki sabji बनाने का अनोखा तरीका दिखाया है। ये तरीके से आप एक बार Turai ki sabji ज़रूर बना के देखिए। यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम तुरई ली है। तुरई को अच्छे से धो लिया है, धो के फिर पोंछ लिया है। फिर यहाँ पे मैंने ये तुरई ले ली है। अब क्या करना है, हमें तुरई को कद्दूकस करके लेना है। तुरई का आगे वाला और पीछे वाला पार्ट रहता है उसको पहले कट कर लेना है। कट करने के बाद आप तुरई को हम कद्दूकस करके लेंगे। यहाँ पे ना मैंने तुरई को कद्दूकस कर लिया है। पूरे ढाई सौ ग्राम तुरई यहाँ पे मैंने कद्दूकस करके ले ली है। तो अब इस तुरई में हमें कुछ मसाले ऐड करने हैं।
तो सबसे पहले इसमें हम ना डालेंगे प्याज को। यहाँ पे मैंने एक छोटा वाला प्याज छोटे छोटे पीसेस में कट करके ले लिया है। प्याज डालने के बाद इसमें हम डालेंगे धनिया पत्ती। धनिया पत्ती मैंने बहुत सारी डाली है। इस सब्जी में धनिया पत्ती की टेस्ट बहुत मस्त आती है। धनिया पत्ती डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा, छोटा वाला एक चम्मच डाला है। साथ ही में इसमें हम डालने वाले हैं आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर। साथ में डालेंगे इसमें बेसन, दो तीन चम्मच यहाँ पे हमें बेसन ऐड कर लेना है। और बेसन डालने के बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक डाल के ये सब बैटर हमें एक साथ मिक्स करके ले लेना है। नॉर्मली जैसे पकोड़े का बैटर बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह का यहाँ पे बैटर हमें बनाकर ले लेना है। पानी इसमें डालना नहीं है क्योंकि तुरई में खुद का बहुत सारा मॉइस्चर रहता है, उस मॉइस्चर से ही ये आटा आपका मतलब बैटर आपका तैयार हो जाएगा। देखिए बहुत ही मस्त यहाँ पे हमारा बैटर तैयार हो चुका है। अब बैटर को रखते हैं साइड में, अब सब्जी की अगली प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे गैस के ऊपर रखी है कढ़ाई, कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म करके ले लेना है। ऑयल हमारा यहाँ पे गर्म हो चुका है तो ऑयल में सबसे पहले हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा फूलने के बाद इसमें हम डाल देंगे प्याज। यहाँ पे मैंने बड़े बड़े दो प्याज लिए हैं जिसको मीडियम पीसेस में कट कर लिया है। साथ ही में दो हरी मिर्च कट करके डाली है। अब प्याज और हरे प्याज और हरी मिर्च को हमें दो मिनट फ्राई करना है। हल्का प्याज का कलर ट्रांसफ़र होने तक हमें प्याज को भूनना है। प्याज भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर और टमाटर भी प्याज के साथ हल्का भूनेंगे। टमाटर के बाद इसमें हम ऐड करने वाले हैं एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। अदरक लहसुन की पेस्ट साथ ही में प्याज टमाटर सब चीज़ें अब अच्छे से दो तीन मिनट हमें यहाँ पे फ्राई करके ले लेनी है। यहाँ पे मैंने दो तीन मिनट अच्छे से सब चीज़ों को फ्राई किया है। अब इसमें हम डालेंगे पाउडर मसाले, जिसमें मैंने डाला है एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धना जीरा पाउडर, साथ ही में आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच से थोड़ी सी कम हल्दी पाउडर। इस स्टेज के ऊपर तो इसमें हमें इतने ही मसाले डालने हैं और साथ ही में हम सब चीज़ें मिक्स कर लेते हैं। जब मैंने प्याज और टमाटर डाला था क्या उसी समय मैंने नमक भी डाल दिया था, तो इसलिए मैंने ना नमक नहीं डाला। तो मसाले मैंने अच्छे से दो तीन मिनट फ्राई कर लिए हैं, देखें। तो अब इसमें हम ऐड कर लेते हैं पानी। यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। पानी में हल्की उबाल आने देनी है हमें पहले।
तो यहाँ पे ना पानी हमारा उबलना शुरू हो चुका है। तो अब जो हमने बैटर बना के रखा था ना, उसमें से थोड़ा थोड़ा बैटर लेके इसमें हम डाल देंगे, जैसे हम पकौड़े बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से। देखिए, या आप चम्मच से भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे ना मैंने सब बैटर सब्जी में डाल दिया है। अब क्या करना है, गैस को लो टू मीडियम गैस पे हमें खुले में इसको दो तीन मिनट पकाना है। तीन तीन मिनट के बाद ना गैस को पूरी तरह से कम कर देना है। वो कम गैस करके हमें इसके ऊपर थाली ढक ढक देनी है। थाली ढकने के बाद इसको हमें पूरे दस बारह मिनट के लिए कम गैस के ऊपर सब्जी को रख देना है। दस बारह मिनट के बाद सीधे हम यहाँ पे ये सब्जी चेक करेंगे। दस बारह मिनट में आपकी सब्जी इस तरह से तैयार हो जाएगी। खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनाने का तरीका तो आपने देखा है कितना सिंपल है। आप भी इस तरह की सब्जी एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और ज़रूर आपके घर वालों को भी खिलाइएगा। आप चलते हैं हम हमारी अगली रेसिपी की तरफ। अगली रेसिपी है हमारी masala bhindi. तो गैस के ऊपर मैंने पैन चढ़ा दिया है। पैन में मैंने दो तीन चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल में सबसे पहले हम भिंडी को फ्राई करेंगे। यहाँ पे ढाई सौ ग्राम भिंडी अच्छे से धोई, फिर कपड़े से पोंछे और फिर लंबे स्लाइस में कट की है। और भिंडी के भिंडी के बीचों बीच मैंने एक कट लगाया है। और भिंडी हमें अब यहाँ पे अच्छे से चार पाँच मिनट फ्राई करके लेनी है। गैस को मीडियम रखना है और मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से यहाँ पे हम भिंडी फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे भिंडी हमारी फ्राई हो चुकी है, आप देख सकते हो, बहुत ही मस्त। अब इतनी हमें यहाँ पे भिंडी फ्राई करनी है। अब भिंडी को हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे ना मैंने ये फ्राई की हुई भिंडी निकाल ली है। अब जो बचा हुआ ऑयल है ना, उसमें हम अगली प्रोसेस सब्जी की कर लेंगे। तो इसी में मैं थोड़ा और ऑयल डाल देती हूँ, बस एक चम्मच के करीब। आप भिंडी की सब्जी में ऑयल का इस्तेमाल आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे आप ऑयल को अच्छे से हम गरम करके ले लेंगे। तो ऑयल गरम हो चुका है हमारा, तो अब ऑयल में हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। जीरा अच्छे से हमारा फूल चुका है। अब जीरा फूलने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्च छोटी छोटी कट करके डाल दी है। और साथ ही में मैंने मीडियम साइज़ के दो प्याज लिए हैं, जिसको बहुत छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। प्याज मैंने डाल दिया है। प्याज को अच्छे से दो चार मिनट हम अच्छे से भून लेंगे।
तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से दो चार मिनट प्याज को भून लिया है। आप देख सकते हो हमारे प्याज का कलर ट्रांसफ़र हो चुका है। बस इतना ही यहाँ पे ये प्याज हमें भूनना है। तो यहाँ पे ना ये प्याज हमारा अच्छे से भून चुका है। तो अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन की पेस्ट। अदरक लहसुन की पेस्ट को भी हम अच्छे से आधा एक मिनट प्याज के साथ भूनेंगे। बहुत ज़्यादा भी हमें यहाँ अदरक लहसुन की पेस्ट भूननी नहीं है, नहीं तो वो कड़वी लगती है। हल्की हम यहाँ पे ये अदरक लहसुन की पेस्ट प्याज के साथ भून लेंगे। तो देखिए मस्त बहुत बढ़िया तरीके से हमारा यहाँ पे प्याज भी भून चुका है, अदरक लहसुन की पेस्ट भी भून चुकी है। तो अब इसमें ना हम डालेंगे एक चम्मच बेसन। तो अब इसमें ना हम डाल रहे हैं बेसन, पोहा खाने के एक चम्मच से बेसन डालेंगे। बेसन ज़रूर से डालेगा, इससे क्या होता है जो हमारी भिंडी बनती है ना उसकी जो हम gravy बना रहे हैं उसमें बहुत बढ़िया थिकनेस भी आती है और भिंडी की सब्जी का जो टेस्ट रहता है ना और बढ़िया आता है और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बेसन हम अच्छे से एक दो मिनट प्याज के साथ भून लेते हैं। तो यहाँ हमारा बेसन भून चुका है, बेसन भुना है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे मीडियम साइज़ के तीन टमाटर की पेस्ट। यहाँ पे मैंने तीन टमाटर मिक्सी में घुमा कर ले लिए हैं। अब टमाटर की पेस्ट को भी एक दो मिनट अच्छे से यहाँ पे हम भून लेते हैं। तो यहाँ पे हल्के हमारे टोमेटो की पेस्ट भून चुकी है। तो अब इसमें हम थोड़ा पानी ऐड करेंगे और पानी डालकर अच्छे से ये टोमेटो की पेस्ट पका लेंगे। तो यहाँ पे ना मैंने अच्छे से दो तीन मिनट टोमेटो की पेस्ट पका ली है। दो तीन मिनट के बाद आपकी ये टोमेटो की पेस्ट इस तरह से तैयार हो जाएगी। तो टोमेटो की पेस्ट अच्छे से हमारी पक चुकी है। तो अब इसमें ना हम ऐड करेंगे पाउडर मसाले। तो इसमें हम ऐड कर लेते हैं एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, आधा चम्मच डालेंगे चाट मसाला और ना चुटकी भर हल्दी पाउडर डालेंगे। अब इनके साथ ही हम स्वाद के अनुसार नमक डाल देते हैं। नमक डालने के बाद ना हम ये सब मसाले आधा एक मिनट अच्छे से टमाटर की पेस्ट के साथ भून लेते हैं। तो देखिए सब मसाले मैंने अच्छे से टोमेटो की पेस्ट के साथ मिक्स कर लिए हैं और अच्छे से आधा मिनट मैंने ये मसाले भून लिए हैं, आप देख सकते हो।
तो बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये भिंडी के लिए हमारा मसाला तैयार हो चुका है। अब क्या करना है, हमें इस मसालों में फिर से एक कप पानी डालना है और पानी डालने के बाद अच्छे से हमें दो तीन minute low to medium gas के ऊपर ये मसाला पका कर ले लेना है। जब तक अच्छे से ये इसमें जो हमने पाउडर मसाले डाले हैं ना पक नहीं जाते, तब तक इसमें अच्छे से टेस्ट नहीं आता है। पानी डालकर दो तीन मिनट अच्छे से मसाले पका लीजिएगा। तो हाँ, मसाले पकने के बाद जो हमारी सब्जी का टेस्ट आएगा ना, बहुत मस्त आता है। तो गैस को हमें एकदम फुल नहीं रखना, लो टू मीडियम गैस रखना है और लो टू मीडियम गैस के ऊपर अच्छे से ये मसाले हम पका लेते हैं। तो दो तीन मिनट में अच्छे से आप आपका मसाला पककर तैयार हो जाएगा। तो देखिए कितना बढ़िया तरीके से हमारा यहाँ पे ये मसाला पक चुका है। कलर टेक्सचर कितना सुनहरा और प्यारा आया है। आप क्या करेंगे, इसमें हमने फ्राई की हुई भिंडी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने सब भिंडी डाल दी है। भिंडी के साथ ना हम एक चम्मच बटर भी डालेंगे और साथ ही में हम कुछ धनिया पत्ती डालेंगे। बटर ज़रूर से ऐड कर लीजिएगा, बटर से ना भिंडी में चार चांद लग जाते, बहुत ज़्यादा टेस्ट बढ़ जाता है। तो यहाँ पे ना अब भिंडी हम अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं और मसालों के साथ मिक्स करने के बाद अच्छे से फिर से दो चार मिनट भिंडी पूरा गैस कम करना है और कम गैस के ऊपर भिंडी मसालों के साथ पकने के लिए छोड़ देनी है। जो मसाला है ना भिंडी के अंदर बढ़िया तरीके से चला जाएगा और भिंडी खाने में इतनी मस्त और टेस्टी रसीली बन जाती है, पूछो मत। एक बार आपने ये भिंडी खाई ना तो आप बाकी की तरह की भिंडी बनाना ही छोड़ देंगे और बाकी की भिंडी खाना ही छोड़ देंगे। और ये जो भिंडी बनती है ना, ऐसी भिंडी ना होटल में मिलेगी ना आपको ढाबे पे मिलेगी। इतनी टेस्टी ये भिंडी बनकर तैयार होती है। और खाने खाने के लिए तो आप ना सादी रोटी के साथ, पराठे के साथ, लच्छा पराठा, ज्वार की रोटी, बाजरे की रोटी, मक्के की रोटी, चावल की रोटी, आपको जिस भी जिस भी रोटी के साथ ये भिंडी खानी है ना आप खाइएगा, लाजवाब लगती है, पूछो मत, बहुत ही मस्त या भिंडी का टेस्ट आता है। मेरे कहने से आप एक बार ये भिंडी की रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आप देखिए दो तीन मिनट मैंने कम गैस के ऊपर यहाँ पे भिंडी रख दी थी। तो तीन मिनट के बाद आप इस तरह से आपकी भिंडी बनकर तैयार हो जाएगी। कितनी मस्त बनी है, कलर टेक्सचर कितना प्यारा आया है, देखिए बहुत ही बढ़िया, एक नंबर। ऐसी भिंडी कभी आपने होटल में भी देखी है क्या? बिल्कुल नहीं देखी होगी, क्योंकि ऐसी भिंडी तो बस घर पे हम बना सकते हो, बना सकते हैं। देखिए कितनी मस्त यहाँ पे भिंडी बनकर तैयार हो चुकी है।
आप चलते हैं हमारी अगली रेसिपी की तरफ। अगली रेसिपी है हमारी मारवाड़ी Pakoda Kadi. ये पकोड़ा करी खाने में बहुत टेस्टी बनती है, बनाने में बनाने में बहुत सिंपल है और बहुत सिंपल तरीका दिखा है बनाने का। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले पकोड़े बनाएंगे। पकोड़े बनाने के लिए एक कटोरी बेसन लिया है। बेसन में डालेंगे आधा चम्मच अजवाइन, साथ ही में धनिया पत्ती और कुछ पाउडर मसाले डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर। इसमें अब हम डालेंगे एक कप पानी और अच्छे से बैटर मिक्स करके लेंगे। और बैटर को जितना हो सके उतना फेंटिएगा। जितना अच्छे से आप ये बैटर फेंटोगे ना उतना अच्छा आपका पकौड़ा फूलेगा, क्योंकि हम इसमें सोडा वगैरह कुछ नहीं डाल रहे। बहुत बढ़िया तरीके से हमें एक ही डायरेक्शन में ये बैटर फेंट के ले लेना है। तो देखिए कितना मस्त यहाँ पे ये पकौड़े का बैटर हमारा तैयार हो चुका है। साइड में आप बैटर को रख देते हैं। अभी यहाँ पे मैंने लिया है आधा लीटर छाछ। छाछ में आप बड़े दो चम्मच बेसन डालेंगे। बेसन डालने के बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, चुटकी भर हल्दी पाउडर, साथ ही में हम डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब ये सब चीज़ें हम छाछ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे ना ये सब चीज़ें मैंने छाछ में अच्छे से मिक्स कर ली है, देखिए बहुत ही बढ़िया। अब हम कढ़ी बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। गैस के ऊपर रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे ऑयल। ऑयल को अच्छे से गर्म करके लेना है। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है तो अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा, दो तीन लौंग, साथ ही में आधा चम्मच सौंफ, साथ ही में चार पांच हरी मिर्च जिसको छोटे छोटे कट करके डाला है, एक इंच कद्दूकस किया हुआ अदरक का टुकड़ा। अगर आपको ना कढ़ी में दालचीनी और तेज़पत्ता डालना है तो वो भी डाल सकते हो। कई कई जगह पे दालचीनी और तेज़पत्ता भी डाला जाता है मारवाड़ी कढ़ी में। तो ये सब हमारा जीरा वगैरह फ्राई हो चुका है। तो अब इसमें मैंने आधा चम्मच के करीब हींग डाला है और साथ ही में दस बारह कड़ी पत्ते डाले हैं। तो अब ये सब चीज़ें अच्छे से हमारी तड़क चुकी है। तो अब इसमें हमें जो छाछ में बेसन वगैरह ऐड करके रखा था वो वाला छाछ डाल देंगे। छाछ डालने के बाद आपको पानी कितना डालना है तो पानी भी उसी के साथ डाल दीजिएगा। तो अब कढ़ी को हमें अच्छे से दस पंद्रह मिनट ना मीडियम गैस के ऊपर पका कर लेना है। जितनी अच्छे से कढ़ी पकेगी उतनी अच्छी कढ़ी खाने में लगती है। तो जब तक कढ़ी उबलती नहीं है आपको ऐसे ही कढ़ी को चलाना है, नहीं तो कढ़ी फट जाती है। जब तक अच्छे से कढ़ी नहीं उबलती तब तक ऐसे ही चलाते रहना है। यहाँ पे ना कढ़ी को उबाल आना शुरू हो चुकी है। देखिए बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ यहाँ पे ये कढ़ी हमारी फूल चुकी है। अभी इसको आधे मिनट में उबली आना शुरू हो जाएगी। तो देखिए कढ़ी का कलर कितना प्यारा दिख रहा है ना, बहुत मस्त।
तो यहाँ पे ना कढ़ी हमारी उबलना शुरू हो चुकी है। अच्छे से यहाँ पे दो तीन मिनट मैंने कढ़ी को उबाल लिया है। देखिए बहुत बढ़िया तरीके से कढ़ी उबल चुकी है। जब तक कढ़ी कढ़ी अच्छे से दो तीन मिनट उबलती नहीं, ऐसे ही आपको कढ़ी को चलाना है। अगर नहीं चलाएंगे तो कढ़ी फटती है, इसलिए ये बहुत काम की ट्रिक है कि आपको जब तक अच्छे से दो तीन मिनट कढ़ी उबलती नहीं है आपको ऐसे ही चलाना है। तो यहाँ पे कढ़ी अच्छे से उबलना शुरू हो चुकी है। दो तीन मिनट अच्छे से कढ़ी को मैंने उबाला है। तो अब यहाँ पे ना दूसरे गैस के ऊपर आप कढ़ी रख देते हैं गैस कम करके, तो वहाँ पे कढ़ी उबलती रहेगी दस बारह मिनट। जब तक दस बारह मिनट हो जाते हैं कढ़ी के, तब तक हमारे पकौड़े भी तल कर तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने पकौड़े तलने के लिए ले ली है। गैस के ऊपर ऑयल गरम करने के लिए रख दिया था। तो अब ऑयल में हम पकौड़े डाल देंगे। तो देखिए हमने बैटर को बहुत बढ़िया तरीके से फेंटा था, तो कितने मस्त और बढ़िया यहाँ पे ये पकौड़े बन रहे हैं और फूल भी कितने अच्छे तरह से रहे हैं देखिए, और जाली भी पड़ रही है पकौड़े के ऊपर। जितना अच्छा आप बैटर फेंटोगे ना उतने बढ़िया पकौड़े बनकर तैयार होते हैं। फिर जब आप पकौड़े बनाने के टाइम में भी एक दो बार अच्छे से बैटर को फेंट लीजिएगा, फिर इसमें पकौड़े डाल दीजिएगा। तो देखिए बहुत ही मस्त और बढ़िया तरीके से यहाँ पे हमारे पकौड़े बन चुके हैं। देखिए कितने बढ़िया फूले हैं, बहुत ही मस्त, एकदम रसगुल्ले जैसे लग रहे हैं, बहुत ही मस्त। पकौड़े को लो टू मीडियम गैस के ऊपर हम तल लेते हैं। जब तक हल्के ब्राउन कलर पे पकौड़े नहीं आते तब तक हमें पकौड़े को तल कर ले लेना है। बहुत ही मस्त पकौड़े दिख रहे हैं, देखिए बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पे ना मैंने पकौड़े तल कर ले लिए हैं। बाकी के बचे हुए भी पकौड़े हम इसी तरह से तल लेते हैं। देखिए बहुत ज़्यादा क्या पकौड़े हैं नहीं, हमारे एक कटोरी आटे के ही है। तो यहाँ पे मेरे पकौड़े दो बैच में ही तल कर हो चुके थे, तो दूसरी बैच भी मैंने डाल दी है और इसको भी हम लो टू मीडियम गैस के ऊपर तल लेंगे। यहाँ पे मैंने कढ़ी को अच्छे से दस बारह मिनट उबाल कर ले लिया है, मतलब पका लिया है कढ़ी को। देखिए बारह मिनट के बाद कितनी बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये कढ़ी हमारी बन चुकी है, बहुत ही मस्त गाढ़ी बनी है। देखिए बहुत ही बढ़िया, देख के खाने का मन हो रहा है, कितनी मस्त यहाँ पे ये कढ़ी बन चुकी है। अब इसमें हम डाल देते हैं पकोड़े हमारे। तो सब एक साथ यहाँ पे गर्मा गर्म पकोड़े कढ़ी में डाल देते हैं। और साथ ही में ना कढ़ी और खूबसूरत दिखने के लिए ऊपर से थोड़ा सा हम लाल मिर्च का तड़का डालेंगे। तो यहाँ पे ना मैंने घी को गर्म करके ले लिया है और घी में ना मैंने थोड़ा फिर से हींग डाला है और साथ ही में कलर वाली लाल मिर्च पाउडर डाली है। अब ऊपर से ये तड़का डाल देते हैं। तो देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से यहाँ पे ये हमारी मारवाड़ी Pakoda Kadi तैयार हो चुकी है। अब हर घर में अलग-अलग तरीका होता है कड़ी बनाने का, तो हमारे इधर तो ऐसी बनाई जाती है, तो इसलिए मैंने ऐसी ही रेसिपी आपको दिखाई है। अगर आपके इधर कुछ कम ज़्यादा सामान डालते हो तो आप आपके हिसाब से भी बना सकते हो, लेकिन हमारे तरीके से भी आप एक बार मारवाड़ी कड़ी मारवाड़ी कड़ी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे ये गर्मा गर्म हमारी कड़ी खाने के लिए तैयार हो चुकी है। देखिए कलर टेक्सचर कितना प्यारा आया है। ऊपर से ना आप कड़ी के हम थोड़ी सी धनिया पत्ती डालेंगे और साथ ही में अगर आपके पास अगर आपके पास ना कसूरी मेथी रखी हो तो कसूरी मेथी ज़रूर से डालेगा। कड़ी में कसूरी मेथी का भी टेस्ट बहुत मस्त आता है। आपको मेरी इस कड़ी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट द्वारा ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी कड़ी की रेसिपी आपको पसंद आई है तो एक लाइक एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और ना आप ये कड़ी की रेसिपी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कड़ी आपको ट्राई करने के बाद कैसी लगी वो भी मुझे कमेंट में बताइएगा। आपकी कड़ी कैसी बनी वो भी बताइएगा। चले फिर मिलेंगे ऐसी कुछ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।